वाह क्या सीन है।
तो यार क्या हाल चाल आप सभी के। आजकल शादी का नाम सुनते ही हमारी रूह कांप जाती है, लेकिन उससे पहले भाई लूट लो, सब्सक्राइब बटन को लूट लो, मार मार के लफेड़े काला कर दो उसे। तो ज़्यादा टाइम का चप्पू नहीं चलाएंगे, बढ़ते हैं तगड़ी तगड़ी और बढ़िया बढ़िया शादियों की तरफ, जिन्हें देखकर आपके तोते उड़ जाएंगे। सबसे पहले इस दुल्हन को देखो, इसने ज़बरदस्ती दूल्हे के मुंह में मिठाई दे डाली। सिर्फ इतना ही नहीं भाई सल्यूट ठोका और पाँव पड़ गई। तभी भाई उसने बताया कि फ़ोटो कैसे खिंचवानी है। अगर ऐसी दुल्हन हो तो दूल्हे का जीना असंभव है भाई, वो ख़त्म, टाटा बाय बाय। ये दुल्हन तो भाई दूल्हे को घर जाते ही टपका देगी, टपका।
खत्म, बाय बाय, टाटा।
अब देखो सरकारी नौकरी का कमाल, सरकारी नौकरी क्या क्या करवाती है। पता नहीं भाई किस्मत लिखने के कितने पैसे इसने रिश्वत दी होगी। अरे अंकल जी बेटी की उम्र की लग रही है, क्या कर रहे हो। अगर लोग सरकारी नौकरी को देखते ही ऐसी शादी करते हैं ना तो भाई सभी युवा एक साथ टूट पड़ो सरकारी नौकरी की तरफ, नहीं तो भाई आपका मुश्किल होने वाला है आने वाले समय में।
क्या सोच है रे तेरी।
दोस्तों जैसे ही बारात आई तो इस दुल्हन को फूल दिए गए कि बारात पर फेंकना, लेकिन दुल्हन थी बिल्कुल बिल्कुल गुस्से वाली। उसने ऐसे फूल फेंके कि दूल्हे के वहीं पर तोते उड़ गए। और अंकल देखो दूल्हे को कैसे देख रहे हैं। अंकल जी उसने फूल फेंके हैं, कोई <laughs> पत्थर नहीं। लेकिन फिर भी यार इसके साथ बहुत ही बुरा हुआ, अब क्या ही कर सकते हैं। लगता है अब इस दुनिया पर बाबा जी की नज़र नहीं है। भाई ये सब क्या हो रहा है, ऊपर वाले से थोड़ा तो डरो। क्या यार इसकी चड्डी पहनने की उम्र है और शादी कराई जा रही है। बहुत लोग ऐसे होते हैं जो चालीस साल के होते हैं उनकी शादी नहीं होती, लेकिन यहाँ नन्हे मुन्ने बालक भाई शादी कर रहे हैं। मुझे पता है कि आपको दिल से बुरा लगता है, लेकिन कोई बात नहीं, बाबा जी पर यकीन रखो, वो जल्द ही आपकी शादी करवा देंगे अच्छा सा रिश्ता ढूंढ करके। यहाँ लिखा हुआ है कि लड़का रेलवे में है। अरे लड़का नहीं अंकल है जी, अंकल। अंक ऐसे लिखो कि अंकल जी रेलवे में है। अगर उसकी सरकारी नौकरी है तो इसमें इस दुल्हन की क्या गलती। अगर दुल्हन मेरी माने तो उसको गोली के रफ्तार से बिल्कुल भाग जाना चाहिए, क्योंकि दोस्तों देखो इनको सरकारी नौकरी से प्यार है, <laughs> दूल्हे से नहीं है। अगर दूल्हे के बाल सर की जगह पैरों पर भी है ना, कोई फ़र्क नहीं पड़ता भाई, कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता, सिर्फ सरकारी नौकरी होनी चाहिए।
ए रहा नहीं जाता।
वाह क्या सीन है, वाह क्या सीन है।
वेल डन, तालियां होनी चाहिए यार हमारी।
अगर दिमाग वाली दुल्हन होती तो दूल्हे को साइड करके वहां पर किसी और के ही माला डाल देती, तब इसको आता मजा। खैर दोस्तों इन पर बाबा जी की फुल कृपा है।
या हो सकता है कि इन्होंने मेरा पहले वाली वीडियो वाला फार्मूला अपनाया हो, वो नींबू वाला। अब इस दूल्हे की सालियाँ थी बहुत तेज, वो दूल्हे को खिला भी नहीं रही थी और हाथ पीछे हटा भी नहीं रही थी। तभी दूल्हे ने कोशिश की कि वो छीन कर खा जाए, लेकिन नहीं, ये तो भाई खिलाने को तैयार ही नहीं है। खैर दूल्हा करे क्या, खाए तो ये खिलाएगी नहीं, नहीं खाए तो बात नहीं बनती। <laughs> अब क्या ही करें। मैं आपको पहले ही एक एडवाइस दे दूं, अगर कोई साली सूली ऐसे करती है तो सीधा उसका हाथ ही छीन कर खा जाओ, चाकू रखो पास में। अरे मजाक कर रहा हूँ, कहीं और ही लफड़ा आपने अपनी ही शादी में खड़ा कर रखा हो। अब यहीं देख लो, दुल्हन विदाई के वक्त बहुत ही दुखी थी, परेशान थी, लेकिन घर वालों के मुंह पर तो अलग ही स्माइल थी, जैसे कि ये खुशी बहुत ही बढ़िया है। लेकिन तब भी दुल्हन ने जब दूल्हे की तरफ देखा तो उनके तोते उड़ गए। भाई इतना भयंकर दूल्हा इसने लगता है आज तक नहीं देखा था। लेकिन कोई बात नहीं, सरकारी नौकरी के नाम पर जिंदा राक्षस मिला है इसे, जिंदा राक्षस।
खत्म, बाय बाय, टाटा।
खैर अब पछताए क्या हो जब सरकारी नौकरी वाला राक्षस चुग गया दुल्हन को। अब यहाँ देख लो, दुल्हन थी बहुत गुस्से वाली, इसका बिल्कुल भी मन नहीं था शादी करने का, लेकिन घर वालों ने ज़बरदस्ती उसकी शादी करा रखी है, मतलब कि हो रही है। तभी ये दूल्हे को रसगुल्ला खिलाने ही वाली थी, लेकिन खिला भी नहीं रही थी। दूल्हे ने बोला कि थोड़ा सा पास करो, लेकिन नहीं, दुल्हन को बहुत गुस्सा आया और उसने फेंक दिया उधर। बेचारे दूल्हे की तरफ देखो यार, ऐसे कौन करता है। अगर तेरे घर वाले ज़बरदस्ती तेरी शादी करा रहे हैं तो इसमें दूल्हे का क्या कसूर, उसकी तो ऐसे ही मिट्टी पलीत कर रहे हैं।
क्या बोला तूने?
मतलब कि स्टेज पर ही उसकी लंका लगाई जा रही है। पता नहीं यार आजकल दुल्हों का क्या होगा, आजकल तो भाई दुल्हों का जीना हराम हो रखा है वैसे भी।
मजा आया।
उम्मीद गई तेल लेने। मुझे पूरा यकीन है कि आज की वीडियो को देखकर आपको बहुत ही मज़ा आया है, इसलिए सब्सक्राइब बटन को काला कर दो और हंसते रहा करो, है ना। मिलते हैं नई वीडियो में।